हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी साइकोलॉजी क्लासेस में। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं एग्जाम पेपर के बारे में, जिसका नाम है psychology of personality. ठीक है, तो जो एग्जाम पेपर है वो साइकोलॉजी का है, एमए 3rd semester का और दिसंबर 2022 का। ठीक है, तो यहाँ पे जो एग्जाम पेपर है, हम आपको बता रहे हैं कि एग्जाम पेपर ये किस तरीके का आता है, इस कितने मार्क्स का रहता है, कितने मार्क्स पासिंग मार्क रहते हैं इसमें, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें हम आपको बताएँगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, जो देखो यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं, ये जो एग्जाम पेपर है इसमें क्या है कि इसमें जो टाइम लिमिट है वो आपको थ्री आवर्स की दी जाती है, तीन घंटे की। और ये जो एग्जाम पेपर है पिचासी नंबर का आता है, एट्टी फाइव मार्क्स का आता है। और इसके जो पासिंग मार्क्स होते हैं वो ट्वेंटी नाइन होते हैं, उनतीस नंबर। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है ये जो, और इसका एक इंटरनल असाइनमेंट होता है पंद्रह नंबर का, जो कि कॉलेज में पहले ही करवाते हैं, सीसीई के नाम से भी बोला जाता है। तो जो इंटरनल असाइनमेंट होते हैं वो पंद्रह नंबर का रहता है। तो जब आपका पिचासी प्लस पंद्रह होता है तो सौ नंबर का हो जाता है टोटल। ठीक है, लेकिन जो ये एक्सटर्नल एग्जाम है तो ये एक्सटर्नल एग्जाम पेपर आपका एट्टी फाइव का होता है, इंटरनल फिफ्टीन का होता है। ठीक है, क्लियर। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सेक्शन ए दिया गया है। देखो आपको सेक्शन ए दिख रहा होगा, इसके पहले एक नोट दिख रहा है, तो जो टाइम दिया गया है उसके नीचे देखो एक नोट दिख रहा है, उसमें लिखा है attempt all question, each question has internal choice. ठीक है, तो सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए, प्रत्येक प्रश्न में आंतरिक विकल्प दिए गए हैं। ठीक है, तो आंतरिक विकल्प में ये है कि अथवा में एक प्रश्न दिया गया है, आप उनके अनुसार आपको जो ठीक लगे आप उस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो क्वेश्चन ए सेक्शन वाल एक से, ए सेक्शन में जो क्वेश्चन दिए गए हैं, जिसको खंड आ के नाम से भी दिया गया है, ठीक है, तो यहाँ पे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस हैं, जिन देखो यहाँ पे लिखा हुआ है कि five into five equal to twenty five. तो इसका मतलब ये है जो आपका शॉर्ट आंसर लघु उत्तरीय प्रश्न है वो पाँच नंबर का एक क्वेश्चन है, और आपके जो सभी क्वेश्चन है पाँच क्वेश्चन वो पच्चीस नंबर के हो जाएंगे। ठीक है, तो ये पच्चीस नंबर के हो जाएंगे। ऐसे ही आपको लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन मिले, मिलेंगे सेक्शन बी में। तो सेक्शन बी में जो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन मिलेंगे, जिनको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के नाम से जाना जाता है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न बोला जाता है, तो उनमें क्या है कि आपको बारह नंबर का एक क्वेश्चन देंगे, ट्वेल्व मार्क्स का, और वो भी पाँच क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, तो आपके बारह मतलब twelve into five equal to sixty हो जाएँगे, ठीक है? तो साठ नंबर के वो क्वेश्चन हो जाएँगे आपके। तो इस तरीके से आपको दिए जाते हैं क्वेश्चन। तो अब आप यहाँ पे देखिए, आपको जो एमए में क्या है, आपको सिलेबस में फाइव यूनिट होंगे प्रत्येक सब्जेक्ट में आपको एक, जैसे एक सब्जेक्ट पर्सनैलिटी का पेपर है ये, ठीक है, psychology of personality. तो इस सब्जेक्ट का जो सिलेबस है वो फाइव यूनिट, हर सब्जेक्ट में फाइव यूनिट है। तो उसमें क्या है कि फाइव यूनिट में से आपको प्रत्येक यूनिट से शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन दिया जाएगा और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन दिया जाएगा, ठीक है। तो मतलब एक पाँच नंबर का क्वेश्चन, एक बारह नंबर का। अब यहाँ पे क्या है, पाँच नंबर और बारह नंबर कंफर्म नहीं होते हैं, क्योंकि देखो वो तो यूनिवर्सिटी और कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका एग्जाम पेपर किस तरीके का बनाते हैं और कितने मार्क्स का क्वेश्चन देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, इन्होंने यहाँ पे देखो फाइव मार्क्स का दिया है। कभी कभी क्या है, मैंने जो और ओल्ड पेपर अपलोड कर रखे हैं उनमें उन्होंने जो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है उसको तीन नंबर में भी पूछा है, ठीक है। तो और जो बारह नंबर का जो क्वेश्चन है वो उन्होंने फोर्टीन चौदह नंबर का पूछा है, ठीक है, फोर्टीन मार्क्स का। तो इस तरीके से भी वो क्वेश्चन नंबर जो क्वेश्चन है वो अपने अकॉर्डिंग नंबर का देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे क्या होता है कि जो पहला क्वेश्चन है वो आपका देखो इन्होंने दिया है यूनिट फर्स्ट से, ठीक है। तो यूनिट फर्स्ट से देखो यहाँ पे इन्होंने लिखा है सभी पाँच प्रश्नों के उत्तर दीजिए, प्रत्येक प्रश्न पाँच अंक का है। देखो यहाँ पे इन्होंने पहले ये बात लिख दी है, ठीक है, लेकिन प्रत्येक पेपर में ऐसा लिख के नहीं देते हैं। जैसे मैंने आपको और भी ओल्ड पेपर अपलोड कर रखे हैं, आप देख सकते हैं, देखो और पेपर में भी बताया है। देखो यहाँ पे इन्होंने पहला क्वेश्चन क्या पूछा है बताते हैं, व्यक्तित्व के विभिन्न सैद्धांतिक उपागमों की संक्षिप्त व्याख्या कीजिए, ठीक है। अब इसके अथवा में इन्होंने दूसरा क्वेश्चन पूछा है, तो दूसरा क्वेश्चन पूछा है इन्होंने वो कौन सा है, तो दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। इन्होंने पूछा है आलपोर्ट द्वारा दी गई व्यक्तित्व की परिभाषा को समझाइए, ठीक है। तो अब इसके बाद इन्होंने जो दूसरा क्वेश्चन पूछा है, देखो ये तो अथवा में हो गया, अथवा में जो क्वेश्चन पूछा है इसका अथवा का मतलब ये होता है कि आपको इन दोनों क्वेश्चन में से कोई एक करना कंपलसरी है, ठीक है। तो जैसे कि व्यक्तित्व के विभिन्न सैद्धांतिक उपागमों की संक्षिप्त व्याख्या कीजिए, इसके अथवा में दिया गया आलपोर्ट द्वारा दी गई व्यक्तित्व की परिभाषा को समझाइए, ठीक है। इन दोनों में से आपको कोई एक करना कंपलसरी है, ऐसा नहीं है कि आपको दोनों क्वेश्चन के आंसर आए तो आप दोनों लिख दें, ऐसा नहीं करना है। आपको ओनली एक ही क्वेश्चन का आंसर देना है, जो क्वेश्चन आपको बेस्ट लगे, ठीक है। तो वो आपको अपने अकॉर्डिंग करना है। अब यहाँ पे क्या है, अगर आप एक भी क्वेश्चन नहीं करोगे तो ये जो पाँच नंबर है, जो ये फाइव मार्क्स हैं, वो आपको नहीं दिए जाएँगे। अब आप यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है यूनिट सेकंड से पूछा गया है।
देखो यूनिट सेकेंड से अब यहाँ पे क्या है, फ्राइड एवं नव फ्राइडवादियों के, देखिए जूम कर दी, जूम कर देते हैं। पहले तो आप इन दोनों क्वेश्चन को नोट करना चाहें तो कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे, यहाँ पे देख ही लीजिए, अब हम यहाँ पे आपको दूसरा क्वेश्चन दिखाते हैं। तो जो दूसरा क्वेश्चन है वो है फ्रायड एवं नव फ्रायडवादियों के व्यक्तित्व की अवधारणाओं में अंतर बताइए, ठीक है। अब इसके अथवा में इन्होंने कौन सा पूछा है, तो इसके अथवा में इन्होंने पूछा है अंतर्मुखी एवं बहिर्मुखी व्यक्तित्व क्या है, ठीक है। तो इनका मैंने बताया सेम प्रोसेस है कि आपको फर्स्ट जो अथवा का क्वेश्चन है, इन दोनों में से आपको जो क्वेश्चन बेस्ट लगे, जो अच्छे से आप आंसर लिख सकते हैं, वही आप उसको आंसर दें, ठीक है। उसी उसी क्वेश्चन का आंसर दें आप आंसर कॉपी में, ठीक है। चलो अब आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, देखिए यूनिट थर्ड से पूछा गया है, explain stage of psychosocial development given by Erik Erikson, ठीक है। तो इन्होंने पूछा है एरिक एरिक्सन द्वारा दी गई मनोसामाजिक विकास की अवस्थाओं को समझाइए। अथवा में इन्होंने पूछा है मनोरक्षा युक्तियों को समझाइए, ठीक है। अब इन्होंने यूनिट फोर से जो क्वेश्चन पूछा है, यूनिट फोर में आप देख सकते हैं, यूनिट फोर से इन्होंने पूछा है स्किनर का व्यवहार परक सिद्धांत, ठीक है। तो स्किनर का व्यवहार परक सिद्धांत पूछा है इन्होंने। और यहाँ पे देखो अथवा में इन्होंने क्या पूछा है, अल्बर्ट बेंडुरा के अन्योन्य निर्धारिता संप्रत्यय को समझाइए। अल्बर्ट बेंडुरा के अन्योन्य निर्धारिता संप्रत्यय को समझाइए, ठीक है। और इसके बाद इन्होंने यूनिट फाइव, यूनिट फाइव से जो क्वेश्चन पूछा है वो उन्होंने पूछा है सकारात्मक मनोविज्ञान क्या है, ठीक है। अब what is positive psychology, अब इसके अथवा में इन्होंने पूछा है डोलार्ड एवं मिलर के व्यक्तित्व सिद्धांत पर टिप्पणी कीजिए। तो write a short note on Dollard and Miller's theory of personality, ठीक है। अब आते हैं आप सेक्शन बी पे, ठीक है। तो सेक्शन बी आप देखो यहाँ पे आप देख सकते हैं सेक्शन बी में जो क्वेश्चन है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछा गया है। और इसमें देखिए आपको राइट साइड कॉर्नर में लिखा दिख रहा है, देखो यहाँ पे लिखा है अटेम्प्ट, नोट पढ़िए, attempt all questions, all questions carry equal marks, ठीक है। तो twelve into five equal sixty, मैंने आपको पहले बताया था बारह नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा और पाँच क्वेश्चन रहेंगे हर एक यूनिट से, तो आपको साठ नंबर के हो जाएँगे, ठीक है।
और यहाँ पे देखो यूनिट फ़र्स्ट से पूछा गया है कि व्यक्तित्व के विभिन्न निर्धारकों का वर्णन कीजिए, ठीक है? अथवा में इन्होंने पूछा है व्यक्तित्व के संप्रत्यय की व्याख्या कीजिए। अब अथवा में इन्होंने पूछा ज़रूर है, लेकिन आपको करना कोई एक ही है जो आपको बेस्ट लगे, ठीक है? सेम प्रोसेस है, मैंने बताया। अब आप नेक्स्ट में देख सकते हैं यूनिट सेकेंड से कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है। तो यूनिट सेकेंड से यहाँ पे पूछा गया है अल्फ्रेड एडलर के, अल्फ्रेड एडलर के व्यक्तित्व सिद्धांत का विश्लेषण कीजिए, ठीक है? और इसके बाद देखो इस इन्होंने अथवा में कौन सा क्वेश्चन पूछा है, अथवा में देखते हैं। अथवा में इन्होंने पूछा है फ्रायड के मनोविश्लेषण, मनोविश्लेषणवाद को समझाइए। मनोविश्लेषणवाद जो है फ्रायड के मनोविश्लेषणवाद को समझाइए, explain the Freudian psychoanalysis, ठीक है? तो यहाँ पे आप देखिए यूनिट थर्ड, यूनिट थर्ड से जो क्वेश्चन पूछा गया है इकाई थ्री है, ठीक है। अब आप देखिए इकाई तीन से, सॉरी, तो यहाँ पे देखिए एक्सप्लेन न्यू फ्रायडियन थ्योरीज, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए नव फ्रायडवादी सिद्धांतों को समझाइए। अथवा में इन्होंने पूछा है इरिक फ्रॉम के व्यक्तित्व सिद्धांत का वर्णन कीजिए, ठीक है। और आप देखिए यूनिट फोर, यूनिट फोर जो है इकाई चार है। आप इकाई चार से आपका जो क्वेश्चन पूछा गया है वो वहाँ पे आप देख सकते हैं, describe major concepts of Rotter's personality theory. तो रोटर के व्यक्तित्व सिद्धांत की प्रमुख अवधारणाओं का वर्णन कीजिए, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो अथवा में प्रश्न पूछा गया है वो कौन सा है, अथवा में पूछा गया है फ्रायड के मनोविश्लेषणवाद को समझाइए, ठीक है। तो यहाँ पे अब आप देखिए यूनिट थर्ड से, यूनिट थर्ड से आपका क्वेश्चन कौन सा पूछा गया है, यूनिट थर्ड से, यूनिट थर्ड से आपका क्वेश्चन पूछा गया है नव फ्रायडवादी सिद्धांतों को समझाइए। ये जो एग्जाम पेपर है यहाँ पर रिपीट हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पे ये पेज रिपीट हो गया, मैं नेक्स्ट में दिखाती हूँ आपको। रोटर की देखो, हाँ ये रिपीट हो गया है ये वाला पेज, देखो हाँ यहाँ पे रोटर के जो सिद्धांत जो पूछा गया था, देखो रोटर ये है, रोटर के व्यक्तित्व सिद्धांत की प्रमुख अवधारणाओं का वर्णन पूछा गया था यूनिट फोर से। अब आपको नेक्स्ट क्वेश्चन बता दें, इसके जो अथवा में पूछा गया है वो है बेंडोरा के व्यक्तित्व सिद्धांत को समझाइए, ठीक है। अब आते हैं यूनिट फाइव पे, तो यूनिट फाइव से जो क्वेश्चन पूछा गया है वो कौन सा है, देखो यूनिट फाइव से जो क्वेश्चन पूछा गया है वो है मिसेल के व्यक्तित्व सिद्धांत का विश्लेषण कीजिए, ठीक है। Analyse Mischel's theory of personality, ठीक है।
अथवा में पूछा गया है, मार्टिन सेलिगमैन के व्यक्तित्व सिद्धांत को समझाइए। Explain Martin Seligman theory of personality, ठीक है। आई होप आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा पेपर किस तरीके का है। मैंने आपको पूरा एग्जाम पेपर दिखा दिया है, किस तरीके क्वेश्चन है ये भी बता दिया है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एग्जाम पेपर के साथ।